सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है सामाजिक परिवर्तन के रेखीय तथा चक्रीय सिद्धांत में अंतर। आज के हमारे इस वीडियो में हम सामाजिक परिवर्तन के रेखीय और चक्रीय इन दोनों ही सिद्धांतों के मध्य पाए जाने वाले अंतरों के विषय में जानेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। इससे पहले की वीडियो में हमने सामाजिक परिवर्तन के रेखीय सिद्धांत तथा चक्रीय सिद्धांत के विषय में जाना था, जिसमें हमने यह जाना था कि रेखीय सिद्धांत सामाजिक परिवर्तन को हमेशा आगे बढ़ने वाली प्रक्रिया के रूप में देखता है, जबकि इसके विपरीत चक्रीय सिद्धांत सामाजिक परिवर्तन को एक चक्र के समान मानता है। ऐसे ही कुछ बिंदुओं के आधार पर हम रेखीय सिद्धांत और चक्रीय सिद्धांत के मध्य पाए जाने वाले अंतरों को समझेंगे। हमारा पहला पॉइंट है, रेखीय सिद्धांत सामाजिक परिवर्तन को निश्चित और पूर्व निर्धारित मानता है। मतलब इसके अनुसार यह माना जाता है कि जो भी परिवर्तन होते हैं समाज में, वो परिवर्तन पहले से ही निर्धारित होते हैं। सरल शब्दों में कहें तो यह सिद्धांत इस बात को मानता है कि समाज में होने वाले सभी परिवर्तनों का होना पहले से ही निश्चित होता है, जबकि चक्रीय सिद्धांत इस बात को अस्वीकार करता है, वह इस बात को नहीं मानता। हमारा दूसरा पॉइंट है, रेखीय सिद्धांत विकासवादी विचारधारा पर आधारित है। कहने का तात्पर्य यह है कि रेखीय सिद्धांत यह मानता है कि समाज में होने वाला परिवर्तन हमेशा एक ही दिशा की ओर बढ़ता रहता है। सरल शब्दों में कहें तो इस विचारधारा का यह मानना है कि संपूर्ण समाज हमेशा परिवर्तन की ओर ही आगे बढ़ता है, हमेशा उसमें परिवर्तन होते रहते हैं और वे परिवर्तन समाज को आगे की ओर ले जाते हैं, मतलब समाज में विकास करते रहते हैं। जबकि चक्रीय सिद्धांत में इस विचारधारा को अस्वीकार किया गया है, चक्रीय सिद्धांत इस विचारधारा को नहीं मानता है। हमारा तीसरा पॉइंट है, रेखीय सिद्धांत परिवर्तन को हमेशा एक ही दिशा की ओर बढ़ता हुआ बताता है। मतलब इसका यह मानना है कि समाज में जो भी परिवर्तन होता है वह निरंतर आगे की ओर ही बढ़ता रहता है, जबकि चक्रीय सिद्धांत में इसकी गति को चक्रीय बताया गया है, एक ही दिशा की ओर बढ़ता हुआ नहीं बताया गया है। चक्रीय सिद्धांत इस बात को अस्वीकार करता है। हमारा चौथा पॉइंट है, रेखीय सिद्धांत इस मान्यता पर आधारित है कि इतिहास अपने आप को दोहराता नहीं है। मतलब इसके अंतर्गत यह माना जाता है कि जो भी इतिहास है वो अपने आप को नहीं दोहराता है, जबकि इसके विपरीत चक्रीय सिद्धांत में इस चीज़ को माना जाता है कि इतिहास अपने आप को दोहराता है। इस सिद्धांत में यह बताया गया है कि परिवर्तन एक समय के बाद पुरानी चीज़ों को वापस से ले करके आता है, जो पुराना इतिहास है वो वापस से दोहराया जाता है। निष्कर्ष रूप से हम यह कह सकते हैं कि अगर चक्रीय और रेखीय सिद्धांतों को गहराई से देखा जाए तो दोनों में ही त्रुटियां पाई जाती हैं। दोनों ही सिद्धांत अलग-अलग विचारधाराओं पर आधारित हैं।
जैसे कि रेखीय सिद्धांत परिवर्तन को हमेशा आगे ही बढ़ते रहने के रूप में देखता है। इसके विपरीत चक्रीय सिद्धांत परिवर्तन को एक चक्र के समान मानता है। इसमें यह माना जाता है कि परिवर्तन, जो भी परिवर्तन होता है समाज में, वो परिवर्तन एक समय के बाद पुराने परिवर्तन को ही वापस से लेके आता है, मतलब पुरानी चीज़ों को ही वापस से लेकर के आ जाता है। सरल शब्दों में कहें तो इसमें यह माना जाता है कि इतिहास अपने आप को दोहराता है, जबकि रेखीय सिद्धांत इस बात को बिल्कुल भी नहीं मानता है कि इतिहास अपने आप को दोहराता है। इसी विषय में बॉटमोर भी कहते हैं कि भले ही रेखीय सिद्धांत चक्रीय सिद्धांत से सबसे ज़्यादा विस्तृत है, लेकिन फिर भी दोनों ही सिद्धांत एक पक्षी हैं। फ्रेंड्स, ये थी जानकारी सामाजिक परिवर्तन के रेखीय और चक्रीय सिद्धांत के मध्य पाए जाने वाले अंतरों के विषय में। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।